आमिर भाई हैं पूछने चाहते हैं कि प्रिंटिड टीशेट होती हैं जो ओनलाइन आजकल लोग बेच रहे हैं उसके उपर कुछ ऐसी कुरानी आयात जैसे कुन फाया कुन सब्र इमान वखेरा लिखते हैं तो क्या इस तरह आप पुरानी प्रिंटिड करके कुरानी आयात को बेच सकते हैं या नहीं टीशेट असल में कुरानी आयात का बेचना तो नहीं होता ये बेचना तो टीशेट का ही होता है लेकिन ऐसे कपड़े के ओपर कुरानी आयात का लिखना कि जो लेमिनेटिड भी नहीं होता और उसको इसी तरह पानी में डालको इस पानी को फेक दि दूसरी चीज हैं कि जो ना हदीस हो ना कुरान हो तो वो प्रिंट की जा सकती हैं उसके अंदर इतना सख्त होकम नहीं है बाकि ऐसे जैसे आपने बता है कुन फाया कुन या अलहम्दुलिल्ला इस तरीके कि यह कुरानी आयते हैं तो वो चीजे टी-शेट यो पर या कपड़ ना की जाएं